हाय एवरीवन, उम्मीद करते हैं कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। अभी जो है बिहार सरकार के तरफ से एक बहुत बढ़िया अपडेट निकल के आई हुई है कि रबी 2022-23 के लिए जो है जो भी बीज होते हैं, बीज के अनुदान के लिए जो यहाँ पे ऑनलाइन फॉर्म फिल किए जाने शुरू कर दिए गए हैं। आप किसी भी ज़िले से आते हैं और आपको जो है गेहूँ, मटर, चना और जो उड़द होता है या फिर आपका मसूर होता है या फिर किसी भी तरह का संकर मक्का होता है जिसके लिए आपको बीज की आवश्यकता है, तो आप जो है यहाँ पे ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। बहुत सारे बीज यहाँ पे आपको ऐसे मिलेंगे कि आपको जो है फ्री ही कॉस्ट में मिल जाएंगे, लेकिन बहुत सारे बीज ऐसे होंगे जिसके लिए आपको पैसे भी देने पड़ सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में आपको हम क्लियर करके बताएंगे कि आप किसी भी ज़िले से आते हैं तो किस तरह से फॉर्म को फिल करेंगे, किस तरह से बीज का वितरण किया जाएगा, किस तरह से आपको बीज मिलेगा, उसके रिगार्डिंग जो है सारा जानकारी इस वीडियो में हम क्लियर करके बताएंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है, प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि आपका एक लाइक मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है और ऐसे ऐसे वीडियोज़ बनाने के लिए बहुत ज़्यादा एनर्जी देता है। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। अपने कंप्यूटर के ब्राउज़र में D B T agriculture dot Bihar dot G O V dot in type करेंगे। नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको बीज अनुदान आवेदन का एक ऑप्शन मिलेगा। आवेदन करे के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आवेदन करे के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, रबी फसल 2022 का ऑनलाइन आवेदन जो यहाँ पे शुरू कर दिए गए हैं। सबसे पहले यहाँ पे आपको सेशन सेलेक्ट करना है, तो यहाँ पे रबी 2022-23 ही आपको मिलेगा। उसके बाद यहाँ पे जो है पंजीकरण संख्या आपको डालना होगा। तो पंजीकरण संख्या अगर आपको पता है तो डाल दीजिए, नहीं पता है तो यहाँ पे डीबीटी एग्रीकल्चर पे आएंगे और यहाँ पे पंजीकरण के ऑप्शन पे जाएंगे। पंजीकरण जाने के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप अपने रजिस्ट्रेशन आईडी, आधार नंबर या फिर मोबाइल नंबर को डालकर अपना जो है पंजीकरण को यहाँ पे पता लगा सकते हैं। बट अभी तक आपने पंजीकरण नहीं किया हुआ है तो पंजीकरण करे का ऑप्शन पर क्लिक करके आप जो यहाँ पे पंजीकरण कर सकते हैं। पंजीकरण करने का मेरा पर्टिकुलर वीडियो है जिसको आप देखेंगे तो आपको समझ में आएगा। पंजीकरण नंबर पता हो जाने के बाद यहाँ पे अपना पंजीकरण नंबर डालना है, सर्च के ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो आपके पंजीकरण में जो भी डेटा होगा, जैसे कि नाम, अकाउंट नंबर वगैरह वगैरह, मोबाइल नंबर, इस तरह से शो कर देगा। आपको थोड़ा सा ऊपर करना है। ऊपर करने के बाद यहाँ पे देखेंगे कि अलग-अलग बीज के लिए जो है यहाँ पे आवेदन शुरू कर दिए गए हैं। जैसे कि आपका गेहूं का बीज हो गया, मसूर का हो गया, चना हो गया, मटर हो गया, राई सरसों हो गया, अलसी बीज हो गया। तो अलग-अलग जो है योजना के अंतर्गत अलग-अलग यहाँ पे बीजों का जो है आवेदन शुरू कर दिया गया है। कुछ बीजों पर जीरो परसेंट आपको अनुदान मिलेगा, यानी कि आपको कोई छूट नहीं मिलेगा, जो दर होगा उसके हिसाब से आपको देना पड़ेगा। कुछ ऐसे बीज होंगे जिस पे जो है आपको सौ परसेंट अनुदान यहाँ पे दिए जाएंगे, मतलब कि आपको फ्री ऑफ कॉस्ट में यहाँ पे बीज प्रोवाइड किया जाएगा। तो जैसे कि यहाँ पे देखेंगे कि सबसे पहले जो है क्रम संख्या दिया गया है, योजना का नाम दिया गया है, कौन सा योजना का घटक है उसके बारे में बताया गया है, फसल का नाम यहाँ पे दिया गया है, फसल का किस्म क्या है उसको बताया गया है, बीज का प्रकार क्या है और बीज का प्रति किलो के हिसाब से दर क्या है, ठीक है। देख सकते हैं कि ये जो चालीस रुपये किलो है, इस पर आपको कितना अनुदान मिलेगा, जीरो परसेंट, यानी कि कुछ भी आपको अनुदान नहीं मिलेगा। और आप जो है अधिकतम यहाँ पे 20 किलो जो है ले सकते हैं इस योजना के अंतर्गत। नीचे आएंगे तो और भी बहुत सारे जगह पे देखेंगे गेहूं आपको दिया गया है, जैसे कि यहाँ पे देखेंगे राज्यों का योजना का यहाँ पे देखेंगे तो इसमें भी जीरो परसेंट सब्सिडी है। लेकिन यहाँ पे देखेंगे जो जीरो टिटेल का गेहूं है उस पर आप देखेंगे कि यहाँ पे जो है सौ परसेंट आपको यहाँ पे अनुदान दिया जाएगा, यानी कि ये मतलब ये जो है फ्री ऑफ कॉस्ट में इसको ले सकते हैं और आप जो है अधिकतम यहाँ पे चालीस किलो ले सकते हैं। इस तरह से जो भी आप बीज लेना चाहते हैं उसको आप देखेंगे और उसके सामने सौ परसेंट यहाँ पे देख सकते हैं कि लिखा होगा, तो इसका मतलब ये है कि आपको जो है फ्री मिलेगा। जैसे कि मान लीजिए मुझे जो है ये मूंग का जैसे कि मुझे बीज लेना है तो इसका देख सकते हैं अधिकतम जो सीमा है सोलह की के जी यहाँ पर रखा गया है और ये जो है सौ परसेंट अनुदान पे आपको मिलेगा। तो इस पर अप्लाई के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा जहाँ पे आप मूंग का बीज ले रहे हैं। यहाँ पे आपको बताना है कितना लेना है, तो अधिकतम जो यहाँ पे सोलह किलो ही आप ले सकते हैं, तो अपने हिसाब से डालिएगा। डालने के बाद यहाँ पे आपका टोटल राशि कितना हो रहा है और आपको अनुदान कितना मिल रहा है, और आप यहाँ पे देखेंगे कि आपको पैसे कितने देने हैं, तो यहाँ पे देख सकते हैं कि आपको जीरो रुपये देने हैं कि फ्री ऑफ कॉस्ट में इसको आपको दिया जाएगा। यहाँ पे देखेंगे कि अगर होम डिलीवरी करके आप मंगाते हैं इस बीज को तो आपको जो है पाँच रुपये प्रति किलो के हिसाब से यहाँ पे अलग से एक्स्ट्रा चार्ज देना होगा। लेकिन आप चाहते हैं कि हम किसान भवन से जाकर लें तो यहाँ पे नहीं करेंगे और सबमिट का ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपका एप्लीकेशन जो यहाँ पे सबमिट हो जाएगा। इस तरह से आप कोई और बीज लेना चाहते हैं तो दो बीज के लिए आवेदन कर सकते हैं, उससे ज़्यादा आवेदन करने का आई थिंक यहाँ पे आपको मौका नहीं मिलेगा। तो यहाँ पे आप देखेंगे जैसे कि मान लीजिए यहाँ पे आप मसूर का लेना चाहते हैं तो अस्सी के जी तक यहाँ पर रखा गया, इस पर आप क्लिक करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मान लीजिए आपको जितना भी मसूर लेना है उतना डालेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि इस पर आपको पचास परसेंट अनुदान मिल रहा है, तो यानी कि छियालीस सौ रुपये का जो है यहाँ पे आपका जो मसूर का है वो बीज हो रहा है, जिसमें आपको तेईस रुपये अनुदान मिलेगा, तेईस रुपये आपको देना होगा। तो इस तरह से जो यहाँ पे दिए गए हैं, तो आप अपने इच्छा अनुसार जिसके लिए भी अप्लाई करना चाहते हैं अप्लाई के ऑप्शन पर क्लिक करके अप्लाई कर सकते हैं। तो जैसे कि आपने देखा कि मैंने जो अप्लाई करना आपको बता दिया। तो दोस्तों अप्लाई करने के बाद देखिए अभी आपको रिसेंट में ही बीज नहीं मिल जाएगा, क्योंकि अभी जो है जो मतलब आपका खरीफ फसल है उसका जो है धान भी अभी कटनी नहीं हुई है, तो आपको वेट करना होगा। जैसे ही आपका मतलब समय हो जाता है रबी फसल का, उस समय जो है आपके किसान रजिस्ट्रेशन नंबर में जो भी मोबाइल नंबर रजिस्टर है उस पर जो है किसान सलाहकार का फ़ोन आएगा और आपसे बोला जाएगा कि आपने जो है इस बीज के लिए आवेदन किया हुआ है, आप अपना बीज जो है आकर किसान भवन से लेकर चले जाइए। अगर आप इसको होम डिलीवरी के लिए ऑर्डर करना चाहते हैं तो होम डिलीवरी के लिए ऑर्डर कर सकते हैं। आपके घर पे जो है होम डिलीवरी से सेंड कर दिया जाएगा, जिसके लिए आपको पाँच रुपये प्रति किलो के हिसाब से देना होगा। तो ज़्यादा जानकारी के लिए आप चाहें तो अपने जो कृषि सलाहकार होते हैं उनसे बात कर सकते हैं और आप पता लगा सकते हैं। लेकिन यहाँ पे ध्यान रखिएगा कि आपके जो है मोबाइल नंबर पर ही कॉल आ सकता है या फिर आप जो है कृषि सलाहकार से भी बात कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं कि मैंने जो है सारा जानकारी यहाँ पे क्लियर करके बता दिया है। फिर भी आपके मन में किसी प्रकार का कोई भी सवाल होगा तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं।